हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IGNOU ने जून 2024 Exam के लिए एक बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट Update जारी की है। अगर आप भी अपने Exam की तैयारी करने जा रहे हैं तो ये Update आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों आइए बिना देरी करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं कि आपके जो Exam है वो जून से स्टार्ट होने वाले हैं। ऐसे में IGNOU ने एक Update जारी की है आपके प्रीवियस ईयर के Question paper से रिलेटेड है। जैसा कि आप जानते हैं कि प्रीवियस ईयर के जो Question paper हैं वो सभी स्टूडेंट्स के लिए कितने इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि अगर आपके पास प्रीवियस ईयर के Question paper होंगे तो आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आपके Exam में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपके Exam में कितने मार्क्स का Question paper आएगा, कितना टाइम मिलेगा आपको। तो एक पैटर्न पता चल जाता है आपको Exam देने के लिए। इसलिए आपके पास प्रीवियस ईयर का Question paper होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब स्टूडेंट्स का कहना है प्रीवियस ईयर के Question paper कहाँ से आएंगे, तो IGNOU ने दिसंबर 2023 Exam के लिए प्रीवियस ईयर के Question paper जो हैं वो वेबसाइट पर Update कर दिए। धीरे धीरे लगभग सभी Question paper Update हो जाएंगे। यहाँ पर अगर आप प्रीवियस ईयर के Question paper download करना चाहते हैं तो सिंपली आपको IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है, डाउनलोड पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको Question paper पे क्लिक करना है। Then यहाँ पर नीचे जाएंगे तो लगभग सभी सेशन के यहाँ पर Question paper जो है वो आपको मिल जाएंगे। तो अभी हाल फिलहाल में जो आपके Exam हुए थे वो दिसंबर 2023 के हुए थे, तो यहाँ पर दिसंबर 2023 के Question paper Update किए गए हैं। यहाँ पर जो भी स्टूडेंट्स अभी जून का Exam देने जा रहे हैं तो यहाँ पर अपना लास्ट सेशन के लिए जो Question paper है वो यहाँ से डाउनलोड करके देख सकते हैं कि Question paper किस तरह का आएगा, कितने मार्क्स का होगा, क्या-क्या पूछा जा रहा है। क्योंकि बहुत सारे Question paper ऐसे होते हैं जिसमें लास्ट सेशन में जो Question paper में आया है वही लगभग सेम क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए इससे आपको एक आइडिया भी मिल जाएगा और कई कई बार क्वेश्चन भी रिपीटेड होते हैं। अगर आपने एक दो साल के Question paper या पिछले तीन चार साल के Question paper download कर लिए, अगर वहाँ पर आप क्वेश्चन मैच करते हैं तो लगभग आपको वहाँ पर 60 से 70% क्वेश्चन ऐसे होंगे जो मैच कर रहे होंगे। इसलिए आपके लिए ये Question paper जो है वो का-, ये काफ़ी इम्पोर्टेंट हो सकते हैं, इसलिए आपको ये Question paper यहाँ से डाउनलोड करने हैं। यहाँ पर सिंपली आपको सभी प्रोग्राम के Question paper मिल जाएंगे। आपको ढूंढने में प्रॉब्लम हो रही है तो यहाँ पर आपको 3 डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ पर फाइंड इन पेज पे आपको जो भी Question paper चाहिए तो यहाँ पर कोर्स कोड डालना है। जैसे कि मैं यहाँ पर फिल करता हूँ बी एच आई सी, तो यहाँ पर बी एच आई सी आ गया। इसके बाद यहाँ पर आपको जाना है, क्लिक करना है इस पर। अब यहाँ पर ये Question paper आ जाएगा। फिर 3 डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको जाना है, यहाँ पर फाइंड इन पेज पे लिखना है बी एच आई सी।
इसके बाद यहाँ पर बी एच आई सी का आ गया, यहाँ से आप Question paper जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं, जैसा कि आप देख रहे हैं। ये Question paper आ गया जैसे बी एच आई सी एक सौ एक, तो यहाँ से ये Question paper download किया। यहाँ से आप Question paper download करेंगे तो ये Question paper जो है ये डाउनलोड हो चुका है। अब यहाँ से आप देखेंगे question paper B H I C one zero one Hindi English दोनों मीडियम में दिया गया है। इसके बाद यहाँ पर आपको यही बताया गया है कि ये कितने मार्क्स का है, कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, टाइम ड्यूरेशन कितना है, ये सारी चीज़ें आपको यहाँ से देखने को मिल जाएंगी। तो ऐसे आप कोई भी Question paper download कर सकते हैं। कुछ Question paper आपको यहाँ पर नहीं मिलेंगे क्योंकि अभी यहाँ पर सभी Question paper Update नहीं किए गए हैं। कुछ Question paper ऐसे हैं जो यहाँ पर आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पर जितने Question paper आपको मिलते हैं उसे आप डाउनलोड करके यहाँ से देख सकते हैं कि Question paper आपका कैसे आने वाला है। और अगर आपको कुछ Question paper नहीं मिलते हैं तो यहाँ पर आप June 2023 में इस सेक्शन में जाकर भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर इससे पहले वाले सेक्शन में भी डाउनलोड कर सकते हैं जाकर। तो ऐसे आप Question paper download करें जिससे कि आपको एग्ज़ाम में पता चल जाए कि Question paper जो है वो कैसा आता है, कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितने मार्क्स का आता है, ये सारी चीज़ें आपको पता चल जाएंगी। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।